So hello everyone, welcome back to our YouTube channel Sarkari cafe. So friends, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे SSC CHSL 2024 vacancy के अपडेट के ऊपर। जैसा कि दोस्तों ये शेड्यूल था आपका 2 अप्रैल को, मतलब इसका नोटिफिकेशन आना था। एक शॉर्ट नोटिस में भी बताया गया था कि 2 अप्रैल को आ जाएगा, लेकिन दोस्तों आज हो चुका है आपका 5 अप्रैल और अभी तक SSC CHSL 2024 के नोटिफिकेशन का नामो निशान नहीं है। तो ऐसे में दोस्तों बात करेंगे कि अब ये नोटिफिकेशन चूँकि डिले हो चुका है तो अब कब तक आपको देखने को मिल सकता है, क्या इसका इफेक्ट एग्जाम डेट पे भी पड़ने वाला है। सो सभी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, छोटा सा वीडियो होने वाला है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जब मैं एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आता हूँ तो यहाँ पर एसएससी के कैलेंडर के हिसाब से अगर देखा जाए तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपका जो वैकेंसी जारी होने वाला था वो जारी होने वाला फ्रेंड्स एक फरवरी को सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन का, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर नया वेबसाइट जैसा कि लॉन्च हुआ तो सारा काम हो रहा था, तो इसी कारण से जो है आपका यहाँ पर ये नहीं आ पाया एक फरवरी को। कब आया था यहाँ पर देख लीजिए, फेज़ ट्वेल्व का जो आपका नोटिफिकेशन है फ्रेंड्स वो आया था छब्बीस फरवरी 2024 को, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग 25 दिनों का डिले यहाँ पर देखने को मिला, ठीक है। वहीं फ्रेंड्स सेकेंड नंबर पर उसके बाद आने वाला था एसएससी सीपीओ का, ठीक है, जो कि पंद्रह फरवरी को आने वाला था। तो पंद्रह फरवरी को भी ये भी आपका नहीं आया एंड इसका जो रिजल्ट आप देख सकते हैं इसका जो आया था चार मार्च को आया था। तो यहाँ से देखा जाए फ्रेंड्स तो ये भी आपका डिले हुआ है, लगभग आप कह सकते हैं बीस दिन यहाँ पर डिले हुआ है एसएससी सीपीओ में भी। उसमें आपका पच्चीस दिन हुआ था एंड इसमें आपका बीस दिन हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है। फिर उसके बाद आना था फ्रेंड्स आपका जेई का, यानी जूनियर इंजीनियर का। जूनियर इंजीनियर का आना था उन्नीस फरवरी को ही, लेकिन यहाँ पर दोस्तों ये भी वैकेंसी डिले करके यहाँ पर ये जो जारी किया गया फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अट्ठाईस मार्च को यहाँ पर जारी किया गया, यानी कि लगभग यहाँ पर आप देख सकते हैं अट्ठाईस दिन यहाँ पर भी आपका लग चुका है दोस्तों। तो देख सकते हैं जो भी आपकी वैकेंसीज हैं नई वेबसाइट रिलीज़ होने के बाद पच्चीस से तीस दिन यहाँ पर डिले हो रहा है। तो इस केस में देखिए अब ऐसा प्रतीत हो रहा है कि सीएचएसएल की भी वैकेंसी जो है पच्चीस से तीस दिन डिले हो सकती है। तो अगर उस हिसाब से देखा जाए फ्रेंड्स तो जो दो अप्रैल को होने वाला था अब इसमें बीस पच्चीस दिन डिले हो करके लगभग ये आपका जो है अप्रैल के लास्ट वीक तक देखने को मिल सकता है, यानी मान के चलिए पच्चीस से लेकर तीस अप्रैल के बीच में, ठीक है। उससे पहले भी आ सकता है, अगर उससे पहले आ जाता है तो मैं आपको बता दूंगा, बाकी उससे आपको कोई दिक्कत है ही नहीं, ठीक है, आ, कि कब आएगा नोटिफिकेशन। बाकी एग्जाम डेट आपका फिक्स है फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए भले ही आपका नोटिफिकेशन डिले हुआ है लेकिन अगर आप उन सभी नोटिफिकेशन को चेक कीजिएगा तो जो एग्ज़ाम कैलेंडर में डेट्स बताया गया था उसी के अकॉर्डिंग एग्जामिनेशन आपका होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सीएचएसएल का जो एग्जामिनेशन है फ्रेंड्स आपको मैं बता दूँ ऑफिशियल एग्जाम कैलेंडर में कब बताया गया है, तो यहाँ पर देखिए ये बताया गया फ्रेंड्स लगभग सितंबर अक्टूबर के मंथ में, ठीक है। सॉरी ये तो सीजीएल वाला है, यहाँ पर है सीएचएसएल जून जुलाई में आपका बताया गया है, ठीक है। तो जुलाई के मंथ में आपका फिक्स है कि इसका एग्जामिनेशन जो है लिया जाने वाला है। बाकी वैकेंसी भले ही डिले हो सकती है, वो हो सकता है कि आपका जो कि मैंने बताया अप्रैल के लास्ट वीक तक, यानी पच्चीस से तीस अप्रैल के बीच में देखने को मिल सकता है। उससे पहले भी ये लोग जारी कर सकते हैं, इनका कोई गारंटी है नहीं, ठीक है। इसीलिए आपको इसके लेकर के टेंशन नहीं लेना है कि कब आएगा वैकेंसी। जब वैकेंसी आएगा तो मैं आपको अपडेट करके बता दूंगा। ऐसे मैंने एक्सपेक्टेड डेट आपको बता दिया है कि लास्ट अप्रैल में आने की संभावना है।
अगर जिस हिसाब से डिले हो रही है उस हिसाब से। बाकी अगर पहले आती है तो मैं आपको अपडेट करने के लिए हुई, ठीक है, तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बाकी पूरा फोकस आप प्रिपरेशन पे कीजिए, क्योंकि अभी से देखिए अगर आप स्टार्ट कीजिएगा प्रिपरेशन तो आपके पास लगभग जून जुलाई, ठीक है, तीन महीने आपके पास बचा हुआ है, ठीक है। तो तीन महीने में बेहतर प्रिपरेशन किया जा सकता है। अगर आप इन सब चीज़ों पे फोकस ना कीजिए कि नोटिफिकेशन कब आएगा कब नहीं आएगा, इन सब चीज़ पे फोकस आप नहीं कीजिएगा, पूरा फोकस प्रिपरेशन पे कीजिएगा। रेगुलर टाइम पे आप मतलब रेगुलर बेसिस पे छः से आठ घंटे के स्टडी आप करते हैं तो आपका सिलेक्शन होने का चांसेस रहेगा, क्योंकि देखिए वैकेंसी जो है काफ़ी कम आने वाली है एंड उस हिसाब से आप तैयारी नहीं कीजिएगा तो फिर आपको दिक्कत होंगी, ठीक है। तो अगर आप टारगेट रखे हुए हैं कि CHSL 2024 को क्लियर करना है तो उसके लिए आपको तैयारी पे फोकस करना है, ना कि नोटिफिकेशन के डेट के ऊपर। बाकी जैसे ही कुछ अपडेट आएगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं फ्रेंड्स। बाकी जो बच्चे SSC CPO and बाकी जो फेज़ ट्वेल्व का आरटीआई का रिप्लाई का वेट कर रहे हैं, देखिए मैं आपको बता दूं स्टेटस चेंज हो चुका है। हमारी जो जानकारी है, मतलब जो भी हमने मांगा है वो डिपार्टमेंट तक पहुंचा जा चुका है, डेटा कलेक्शन हो रही है, तुरंत ही आपको अपडेट मिल जाएगा उसके रिगार्डिंग, तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।